आम आदमी आम आदमी पार्टी का भी तड़का त्रिवेदी जी लगा था गुजरात चुनावों में, लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ भी मिल जाएं तो भी बीजेपी को नहीं हरा पा रही हैं। इसे किस तरीके से समझा जाए?
देखिए, दो चीज़ें मैं इधर कहना चाहता हूँ। एक तो भारतीय जनता पार्टी का स्टेट कहना गुजरात को अब ठीक नहीं है। एक ज़माने में 1995 में जब केशुभाई पटेल की सरकार बनी और बीजेपी के लिए हिंदुत्व की लेबोरेटरी के तौर पे गुजरात को देखा गया, उसके बाद 10 साल 15 साल तक वो गुजरात भारतीय जनता पार्टी का राज्य था। अब वो सिर्फ नरेंद्र मोदी का राज्य है। वहाँ पर कभी आप जाएंगे गुजरात में तो लोग सिर्फ नरेंद्र मोदी का नाम लेते हैं। वहाँ सड़क भी बनती है तो लोग कहते हैं मोदी जी ने बनवाई है, स्टेशन का बदलाव होता है तो भी मोदी जी ने किया है। तो वो मोदी का स्टेट है। और इसलिए मुझे कई बार लगता है कि आपने कहा जुलाई में हमने सर्वे किया था, मुझे नहीं लगता कि कोई ज़रूरत है कि आप हर तीन महीने में जाकर पूछें वहाँ पर कुछ बदल जाएगा गुजरात में। जिस राज्य में तीस साल में कुछ नहीं बदला, 1995 में भारतीय जनता पार्टी आई है और आज 2023 में हम चल रहे हैं, तीस साल वहाँ पर हो गए। तीस साल में भारतीय जनता पार्टी वहाँ खड़ी हुई है और लगातार, और ऐसा कहीं होता है कि एक के बाद एक में आप लगातार सीटों का इजाफा करते जाए। हमारे जितने विद्वान हैं, संजय जी जैसे विद्वान बैठे हैं, भावेश जी जैसे हैं, त्रिपाठी जी, हम लोग नए नए शब्द गढ़ते हैं राजनीति में। एक बार सरकार बनी, अभी यहाँ हो रहा है, कहाँ इलेक्शंस हो रहे हैं, छत्तीसगढ़ में, तो बात कर रहे हैं कि एंटी इनकम्बेंसी होगी, अशोक गहलोत के एंटी इनकम्बेंसी होगी राजस्थान में। एंटी इनकम्बेंसी जैसे शब्द ही नहीं है गुजरात में। तो ये जो शब्द हम लोगों ने गढ़ रखे हैं उन सबको ध्वस्त कर दिया वहां पर। और इकसठ परसेंट वोट परसेंटेज किसी पार्टी के साथ होना, मुझे नहीं लगता कि दुनिया भर में कोई पार्टी इस तरह से दिखाई देती हो जिसको इतना बड़ा समर्थन मिल रहा हो। लेकिन ये समर्थन में इकसठ में आप समझिए कि चालीस परसेंट वोट आज की तारीख में नरेंद्र मोदी का है। और वो जो एक सौ पचास सीटें आती हैं तो वो जब कहते हैं तो उसको लोग कुछ ऐसा लेते हैं कि भूपेंद्र पटेल को नरेंद्र मोदी का, भूपेंद्र जी को नरेंद्र मोदी का रिकॉर्ड तोड़ना, ऐसा है नहीं। नरेंद्र मोदी ही अपना रिकॉर्ड तोड़ते रहते हैं। जो विधानसभा का चुनाव हुआ वो भी नरेंद्र मोदी के नाम पर लड़ा गया और उसी वजह से, नहीं तो फर्स्ट टाइमर एमएलए रहे हैं भूपेंद्र पटेल। क्या आप समझते हैं कि भूपेंद्र पटेल को एक सौ पचास सीटों से ज़्यादा मिल सकती थी यदि उन्हीं के नाम पर वो चुनाव लड़ा जाता तो? तो नरेंद्र मोदी को होम स्टेट के तौर पर, और वो स्टेट मतलब आप देखेंगे कि दो जनरेशन हो गई वोटर्स की जिसने नरेंद्र मोदी के अलावा कोई नाम ही नहीं सुना गुजरात में किसी दूसरी पार्टी के लीडर का। तो वहाँ तो आप किसी भी पार्टी को काम करना हो, आम आदमी पार्टी हो, कांग्रेस हो, उसको पूरे के पूरे घर के बदल के कुछ नए तरीके से काम करना पड़ेगा। पिछले तीस साल में दो जनरेशन तो हो गई कम से कम संजय जी वोटर्स की जो नई आई है फ्रेश वोटर्स जिसे हम अट्ठारह साल बाद वाले कहते हैं, तो उन्होंने तो नरेंद्र मोदी के अलावा कोई नाम ही नहीं सुना है।
हम्म
तब आपको नरेंद्र मोदी का विकल्प देने के लिए पहले इस तरह की तैयारी करनी पड़ेगी। ये बीजेपी से लड़ाई का मुद्दा ही नहीं है गुजरात में।
हम्म भावेश जी, जब ये सर्वे होता है और जब वोटर्स के बीच में आप लोग जाते हैं, चर्चा गुजरात में किस तरीके की होती है? एंटी इनकम्बेंसी जैसा कोई शब्द नहीं है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोई काट विपक्ष के पास नहीं है, वोटर्स चर्चा क्या करते हैं जब आप उनसे सवाल पूछते हैं?
देखिए, गुजरात के मामले में एक ही चीज़ है कि मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है, उसी के लेके लोग वोट करते हैं। बाकी इतर आप जितने देखेंगे जो 28 परसेंट के आसपास जो कांग्रेस का वोट है या आम आदमी पार्टी का, वो सब जो उनका वोट परसेंट वो किसी पर्टिकुलर कास्ट या कम्युनिटी है या कोई रिलीजन है, वो फिर इसके अगेंस्ट वोट देते हैं। लेकिन पर्टिकुलरली जो अक्रॉस द कास्ट लाइन जो आप कहेंगे एंड पर्टिकुलर किसी कास्ट को रिलीजन को छोड़ के, वो in block prime minister Modi को उनको प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट करते हैं। इसके अलावा आप विधानसभा में हो सकता है बहुत सारे मुद्दे आ जाते हैं कई बार, जैसे 2017 में रिजर्वेशन का इशू था, कई सारे इशू थे, लेकिन लोकसभा चुनाव में और कोई इशू भले ही नेशनल लेवल पर जाते जनगणना का इशू हो जाए, वुमेन रिजर्वेशन का इशू हो जाए, लेकिन गुजरात के मामले में सिर्फ और सिर्फ एक ही इशू रहता है, वो है कि मोदी जी को प्रधानमंत्री फिर से बनाना है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।